राम राम जी, मैं doctor Pradeep Mathur, Sanjeevani naturopathy and Ayurveda research centre Gohana परिवार की तरफ से इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं और प्यार भरा अभिनंदन करता हूं। आज मैं आपको हमारे शरीर के महत्वपूर्ण वाइटल ऑर्गन किडनी क्या काम करती है उसके बारे में जानकारी देना चाहूँगा। मैं चाहता हूं कि आप सभी लोगों को जिनको हाई blood प्रेशर रहता हो, हाई blood शुगर रहता हो, अल्कोहल लेते हो, टोबैको लेते हो, पानी कम पीते हो, पानी बहुत ज़्यादा पीते हो, तो उनको किडनी से रिलेटेड कभी कोई समस्या ना आए, इसलिए उनको किडनी क्या काम करती है उसके बारे में जानकारी होना बहुत अति आवश्यक है। किडनी, जैसा कि आपको मैं बता चुका हूं कि जिस प्रकार से हार्ट हमारा वाइटल ऑर्गन होता है, ठीक उसी प्रकार से किडनी भी हमारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण वाइटल ऑर्गन है, जो हृदय की तरह, हार्ट की तरह निरंतर अपना 24 घंटों तक काम करती रहती है। ये सेम की आकृति के दो अंग होते हैं जो हमारे उदर के पिछले भाग में पेरिटोनियम के जस्ट पीछे रीढ़ के इर्द गिर्द यानी दोनों तरफ होते हैं। अगर मैं कहूँ तो यह हमारे 12 थोरेसिक वर्टिब्रा के नीचे और तीसरे लंबर वर्टिब्रा के बीच में स्थित होती है। जैसा कि आप जान चुके हैं कि किडनी दो होती हैं, एक राइट साइड में और एक लेफ्ट साइड में। राइट साइड वाली किडनी चूंकि थोड़ा सा राइट साइड में लीवर होता है, इसलिए लेफ्ट साइड वाली किडनी से थोड़ी सी नीचे स्थित होती है और ये एक पेरीनील पेरीरीनल वसा के ऊतकों के बीच में अंतःस्थापित होती है। इसे आसानी से शरीर से बाहर निकाला जा सकता है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि किडनी ट्रांसप्लांट भी हुआ करती है, उसमें किडनी को बदल दिया जाता है। किडनी को अगर हम मेज़र करें तो ये करीबन 11 सेंटीमीटर लंबी, 6 सेंटीमीटर चौड़ी और 3 सेंटीमीटर मोटी होती है और इसका जो वेट होता है वो लगभग 45 ग्राम के लगभग होता है। किडनी प्यूरिफिकेशन ऑफ blood में अपना अहम रोल अदा करती है, यानी शरीर में blood में जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं उनको शरीर से बाहर निकालने का अपना काम करती है।
अब हम इसके बारे में और चर्चा करें विस्तृत रूप से, तो पहला काम हो गया कि ये रक्त का शुद्धिकरण करती है। आप जानते हैं कि हम जो भी खाते हैं पीते हैं उससे शरीर में ऊर्जा मिलती है, यानी मेटाबॉलिज्म की जब क्रिया होती है तो शरीर से जितने भी मेटाबोलाइट्स होते हैं उसको बाहर निकालने के लिए, जैसे कि खाना खाने के बाद blood में urea, uric acid, creatinine etcetera ऐसे वेस्टेज प्रोडक्ट्स मसल्स के ब्रेकडाउन होने की वजह से या लीवर के निर्माण करने की वजह से जब शरीर में बहुत ज़्यादा मात्रा में एकत्रित हो जाते हैं, यानी blood में जब इसकी एक निश्चित संख्या से बहुत ज़्यादा मात्रा बढ़ जाती है तो ये उसे पानी में मिलाकर मूत्र के रास्ते से बाहर निकालकर इनकी संख्या को, इनकी मात्रा को blood में एक निश्चित अनुपात में बनाए रखती है। अगर blood में बहुत ज़्यादा मात्रा में यूरिया, यूरिक एसिड, क्रिएटिनिन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, blood इम्प्योर हो जाएगा और kidney को तो डैमेज करेगा ही करेगा, साथ में शरीर के और भी जितने भी वाइटल ऑर्गन्स हैं, जैसे कि हमारा ब्रेन हुआ, जैसे कि हमारा लीवर हुआ, उन सबको भी ये नुकसान पहुंचाता है और शरीर का जो एक मैकेनिज़्म है उसको बिगाड़ने में ये अपना रोल अदा करती हैं और kidney ही इनको निश्चित मात्रा में बनाए रखने के लिए अपना रोल अदा करती है। दूसरी बात, शरीर में जितने भी तरल और खनिज पदार्थ हैं, जैसे कि पानी होना, शरीर में पानी की निश्चित मात्रा को बनाए रखता है। ये एक एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स की सहायता से शरीर में पानी के लेवल को बरकरार रखती है। दूसरी बात, sodium, potassium, calcium, phosphorus, bicarbonate, chloride जैसे भी कितने भी खनिज लवण हैं वो भी blood में एक निश्चित मात्रा में, एक निश्चित अनुपात में ही रहने चाहिए, नहीं तो हमारी जितनी भी जैविक क्रिया है वो बिगड़ जाएंगी, कई प्रकार के रोगों का हमें सामना करना पड़ता है। तो kidney उनके लेवल को शरीर में बरकरार रखती है, इलेक्ट्रोलाइट्स का बैलेंस बनाए रखती है। तीसरा इसका जो काम होता है वो होता है कि हमारे शरीर की जो पीएच वैल्यू है, यानी जो एसिड और जो अल्कलाइन है, यानी अम्ल और जो क्षारता है, उसके लेवल को बनाए रखती है। अगर शरीर में एसिडिक हो जाता है यानी आपका शरीर में जब blood एसिडिक हो जाता है, एसिडोसिस की मात्रा हो जाती है, तो भी हमारा शरीर में कई प्रकार के विभिन्न रोग अटैक कर देते हैं। इसलिए blood को एसिडिक होने से बचाए रखने के लिए, यानी शरीर की पीएच वैल्यू को बना कर रखने के लिए kidney ही अपना महत्वपूर्ण काम करती है। अगली बात, kidney हमारे शरीर में vitamin d का लेवल भी बरकरार रखती है। आप जानते हैं कि सूर्य की किरणों से हमारे शरीर में vitamin d प्रोड्यूस होता है, लेकिन वो शरीर में उपयोगी लायक नहीं रहता। उसको शरीर में उपयोगी बनाए रखने का जो काम होता है वो kidney ही करती है। आप जानते हैं कि vitamin D vitamin D three में कन्वर्ट होना चाहिए और vitamin d शरीर के लिए उपयोगी होता है। जब vitamin d का लेवल शरीर में कम हो जाता है तो ही हमें ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपीनिया यानी हड्डियों से, अस्थियों से संबंधित समस्याएं होती हैं और उसके लेवल को बरकरार रखने के लिए, उसको बनाए रखने के लिए kidney ही अपना महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। अगला इसका जो काम होता है वो होता है कि ये erythropoietin नाम का हार्मोन सीक्रेशन करती है। erythropoietin, एरिथ्रो मीन्स blood कोशिकाएं, blood सेल्स होती हैं, जो यानी blood के निर्माण में जितने हार्मो जिस हार्मोन्स की ज़रूरत होती है उसको बनाए रखने वाला जो मुख्य हार्मोन है जिसे erythropoietin कहते हैं, उसका निर्माण kidney के द्वारा ही किया जाता है। और एक kidney का मैं आपको और फंक्शन बताना चाहूँगा, वो ये है कि हम किसी भी प्रकार की कोई भी अगर मेडिसिन्स लेते हैं, कोई नारकोटिक ड्रग्स का सेवन कर रहे हो, जैसे कि अभी आपको मैंने बताया कि आप अल्कोहल लेते हो, स्मोक लेते हो, टोबैको लेते हो, पान पराग, गुटखा, जर्दा या किसी और बीमारी की कई सारी दवाएं का आप नित्य सेवन करते हो, तो उसका दुष्प्रभाव हमारे शरीर पर पड़ता है। kidney उसके उस सभी जो टॉक्सिन्स मैटर है उसको शरीर से बाहर निकालने में अपना महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। तो ये मुख्य मुख्य कार्य थे kidney के, जो आपको जानकारी होना बहुत अति आवश्यक था। आगे आने वाली यूट्यूब में kidney अपना प्रॉपर काम करती रहे, kidney को किन वजह से नुकसान पहुंच सकता है, उसके बारे में हम मैं आपको जानकारी दूंगा। आप सभी हमारे साथ बने रहिएगा। तब तक मैं आपसे आज्ञा चाहता हूँ। आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार, राम राम जी।